Sex determination, इसका मतलब कि लड़का और कोई भी लड़की, उनमें जो सेक्स के ऑर्गन्स हैं वो कैसे और क्यों डिफरेंट हैं। तो इसी की लेकर आज बात करते हैं। तो इसको देखना पड़ेगा स्टार्टिंग से। जब भी कोई फिटस तैयार होता है तो उसकी प्रोसेस क्या रहती है, सबसे पहले हम उसको समझते हैं और देखते हैं। तो बात करते हैं क्रोमोसोम से। हमारी जो बॉडी है वो सा, बहुत सारी सेल से मिलकर बनी है और सेल्स के अंदर कंटेंट होता है हमारा डीएनए। डीएनए में होते हैं हमारे क्रोमोसोम। अब क्रोमोसोम दो टाइप के होते हैं, पहला होता है ऑटोसोम्स और दूसरे सेक्स क्रोमोसोम। अब सेक्स क्रोमोसोम में भी एस और एक्स और वाई। यहाँ पर जो मेल स्पर्म और फीमेल ओवम होता है, इसका फर्टिलाइजेशन होता है और बनता है जायगोट। जायगोट सेल्स के फॉर्मेशन के बाद आगे की हमारी जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है। एक्स और वाई क्रोमोसोम मिलता है तब मेल और एक्स और एक्स मिलता है तब फीमेल का फॉर्मेशन हो जाता है। तो ये तो हमने देखा जेनेटिकली। अब हम देखते हैं वर्चुअली कि ये प्रोसेस होती क्या है। तो ये जो हमारे सामने दिख रहा है ये है एक फिटस लगभग तीस दिन का, इसमें स्पाइनल कॉर्ड का फॉर्मेशन होने लगता है। अब यहाँ देखिए इसके जो जर्म सेल्स हैं यानी कि इसके जो टेस्टेज हैं वो कैसे बने हैं। टेस्टेज बनने का जो फॉर्मेशन होता है ये हमारे एब्डोमेन कैविटी में होता है और जब फिटस तीस दिन का होता है तब ये बनने स्टार्ट हो जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, अगर एक्स और एक्स मिले तब यहाँ फीमेल और एक्स और वाई होते हैं तब यहाँ पर मेल का फॉर्मेशन होता है। तो टेस्टिस को हम देखते हैं जब ये हमारे बनते हैं तो ये हमारे एब्डोमिनल कैविटी में होते हैं और ये थोड़ा नीचे सिचुएटेड हो जाते हैं, तब वहाँ पर कुछ हार्मोनल एक्सचेंज होता है और एक मेल का फॉर्मेशन होता है और बाद में ये जब बच्चा बर्थ ले लेता है तब ये एक पॉच लाइक स्ट्रक्चर में आ जाते हैं और वहीं पर पेनिस का भी फॉर्मेशन हो जाता है, तब तो बॉय यानी कि लड़के का फॉर्मेशन होता है। अब यही बात करते हैं किसी फीमेल इंडिविजुअल की कि फीमेल इंडिविजुअल का कैसे बॉर्न होना। ये देखिए जो सिस्टम है वो सेम ही है, लेकिन यहाँ पर जो उसके एग सेल्स होते हैं वो फैलोपियन ट्यूब के साथ मिलकर वहाँ पर ओवरीज का फॉर्मेशन कर देते हैं। ये देखिए मेल और फीमेल में ऑर्गन सेम होते हैं लेकिन उनकी फिर स्ट्रक्चर बदल जाती है, बाद में और भी डिफ्रेंशिएशन हो जाता है। अब अब देखते हैं कि जो ट्रांसजेंडर है वो कैसे बनता है। ट्रांसजेंडर पहले तो मेल के ही रूप में बनता है, लेकिन वहाँ पर कुछ हार्मोनल इम्बैलेंस होने के कारण वहाँ पर टेस्टोस्टेरोन को ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती है, उस बजाय उसके बदले ऑस्ट्राडियोल ज़्यादा एक्टिव हो जाता है और यहाँ पर फीमेल के कैरेक्टर आने लगते हैं और मेल के कैरेक्टर नहीं आते हैं।